ओके गौरव जी, आवाज आ रहा है ना मेरा?
हाँ, आ रही आ रही।
ठीक है, तो चलिए आज हम क्या करेंगे, आज आपने जो भी चीजें टेक्निकल में सीखा है आज हम क्या करेंगे उसी का हम करेंगे प्रैक्टिस। ओके, तो जो भी अभी आपने टेक्निकल्स में जो भी पॉइंट सीखा है, चाहे वो अगर हम बात करें कैंडल पैटर्न की, या फिर हम बात करें चार्ट पैटर्न की, या हम बात करें, यानी एक तो हम कैंडल पैटर्न, दूसरा हम चार्ट पैटर्न हमने सीखा हुआ है, नहीं राइट, जिसको नॉर्मली डॉ पैटर्न बोलते हैं, या फिर हमने इंडिकेटर सीखे, कई सारे इंडिकेटर सीखे।
Okay. Yes.
सो ये सारी चीजें आपने जो सीखा हुआ है, यानी इंडिकेटर्स की अगर हम बात करें तो बेसिकली हम क्या करेंगे, कौन कौन सा इंडिकेटर यूज करेंगे जो बेसिक लेवल पर है, उसमें से हम मूविंग एवरेज यूज करेंगे, उसके बाद हम आरएसआई यूज करेंगे, और हम सुपर ट्रेंड यूज करेंगे, और हम पाइवोट यूज करेंगे। सो इन इंडिकेटर्स को यूज करके आज हम क्या करेंगे, Live Market में आपको ट्रेड कहाँ लेना चाहिए, आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो क्या होना चाहिए, टारगेट्स क्या होने चाहिए, स्टॉप लॉस क्या होने चाहिए, आपको बताना है। मैं मार्केट रन करूंगा और आपको बताना है कि आपकी एंट्री कहाँ पे होनी चाहिए। ठीक है,
ओके.
रेडी है?
रेडी.
ठीक है, तो चलिए मैंने निफ्टी का यहाँ पे चार्ट ओपन कर लिया है और अभी मार्केट जो है ओपन होने वाला है, सवा नौ बजने वाला है ऐसा समझिए, और मार्केट खुलने वाला है और आपको ट्रेडिंग करना है। सो, आपकी ट्रेडिंग Strategy क्या रहेगा, मैंने यहाँ निफ्टी का चार्ट ओपन किया है, आ, तो आपको आप फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हो और ऑप्शन के जरिए भी ट्रेड कर सकते हो, राइट।
Okay.
तो हम दोनों पॉइंट को कंसीडर करेंगे, फ्यूचर को भी कंसीडर करेंगे और ऑप्शन को भी कंसीडर करेंगे।
Okay.
तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ऑप्शन के लिए मैं क्या करता हूँ, एक ऑप्शन प्रीमियम का चार्ट ओपन कर लेता हूं ताकि हम और बेटर थोड़ा सा वहां पे आ, जो है ऑप्शन के एनालिसिस भी कर सके साथ ही साथ।
Okay. Okay.
ठीक है, सो समझो मार्केट अभी खुलने वाला है। अब मार्केट खुलने से पहले हम क्या करेंगे, तो as per our trading strategy हम पिछले दिन का हाई और लो मार्क करेंगे।
इसलिए
सही है कि नहीं?
सही है।
करेक्ट, ओके। चलिए, तो हम क्या करते हैं, पिछले दिन का हाई और लो मार्क कर लेते हैं। यानी ये हमारा पूरा सेशन जो है ये पिछले दिन का है, हम चाहे इसे वन डे में लेके मार्क कर ले, चाहे इस दिक्कत नहीं। ये हो गया हमारा प्रीवियस डे का हाई लो। अच्छा, आप मुझे ये बताइए, प्रीवियस डे का हाई लो हमने मार्क क्यों किया?
ओके। एक रेंज जानने के लिए कि मतलब कि गैप कि मतलब वो कि वो उसके लेवल्स पता चल जाए ना कि अगर ओपन होगा गैप अप होता है तो रिटेस्ट करने के लिए हाई पे आएगा, गैप डाउन होगा तो वापस लो पे आएगा, टारगेट डिसाइड करने के लिए।
हाँ। हाँ, एकदम करेक्ट, करेक्ट, वेरी गुड। यानी अगर मार्केट अगर अंदर खुलता है इस दोनों के बीच में तो हाई और लो हमारा टारगेट होगा, राइट।
राइट।
और दूसरा, अगर हाई ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ जाएगा, बड़ी रैली देगा,
बरोबर।
और लो ब्रेक करता है तो नीचे गिरेगा और नीचे की तरफ तरफ बड़ा टारगेट देगा। करेक्ट है कि नहीं?
Okay okay करेक्ट.
राइट। तो, तो हमने यहाँ पे हाई लो मार्क किया पहला। दूसरा जैसे मैंने बताया इंडिकेटर्स, तो मैंने यहाँ पे पाइवोट पॉइंट इंडिकेटर लगा लिया है, सुपर ट्रेंड इंडिकेटर लगा लिया है, मूविंग एवरेज इंडिकेटर लगा लिया है और नीचे आरएसआई लगा लिया है।
Hmm hmm
क्लियर यहाँ तक?
ओके सर, मूविंग एवरेज ट्वेंटी रखी है ना आपने?
मूविंग एवरेज बीस दिन का रखा है, राइट, ट्वेंटी डेज का रखा है।
ओके
ओके सो फिलहाल अगर हम देखें पंद्रह मिनट के हिसाब से जो पिछले दिन का क्लोजिंग है वो बीस दिन मूविंग एवरेज के नीचे है, आरएसआई निगेटिव सिग्नल दिया है, तो इसका मतलब पिछले दिन नॉर्मली क्लोजिंग के टाइम पे बाजार निगेटिव क्लोज हुआ था, लेकिन वो पिछले दिन था तो हमसे उससे कोई लेना देना नहीं है क्योंकि अब पंद्रह मिनट में देख रहे थे हम, बराबर।
ओके हम्म
तो फिलहाल हम अभी आज मार्केट कहाँ खुलता है उसका देखेंगे, यानी मार्केट खुलने के बाद हम फर्स्ट फिफ्टी मिनट तक वेट करेंगे, बाजार कहाँ खुल रहा है, क्या हो रहा है, हम पहला पंद्रह मिनट क्या करेंगे, चेक करेंगे, उसके बाद हम ट्रेड करने का प्लान करेंगे।
ओके ओके
चलो मैं पहला पंद्रह मिनट का कैंडल ओपन होने के लिए देता हूं। सो, ये फर्स्ट फिफ्टी मिनट कैंडल हमारा यहाँ पे क्या हो गया, बन गया, राइट है कि नहीं?
राइट।
सो, अब पहला कैंडल बन गया। आप मुझे बताओ अभी गौरव जी कि पहला कैंडल बना है तो आपका यहाँ पे क्या प्लान होना चाहिए, यानी क्या करोगे आप? पहला कैंडल कैसा बना है, कहाँ बना है, बुलिश बियरिश, और ट्रेड लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ये बताइए आप पहले मुझे।
हाँ सर, पहले तो देखो अगर हम बात करें पाइवोट के हिसाब से तो ये आर फोर और आई आर फाइव के आसपास है, तो मेरा व्यू रहना चाहिए यहाँ पे बेरिश रहना चाहिए। सेकंड, अगर मैं बात करूं मूविंग एवरेज के हिसाब से, तो मूविंग जैसा आपने सिखाया है कि मूविंग एवरेज से ये काफी दूर चला गया है, तो ये मूविंग एवरेज को टेस्ट करने के लिए उसके पास आ, आ सकता है।
हम्म हम्म हम्म
और ये सुपर ट्रेंड के ऊपर चला गया है, उसके ऊपर भी काफी दूर चला गया है, तो उसके हिसाब से पॉजिटिव दिख रहा है।
मूविंग, हाँ,
और आरएसआई ओवर ओवरबॉट जोन में चला गया है, तो यहाँ पे पाइवोट, मूविंग एवरेज और आरएसआई बता रहा है कि ये का, मतलब अभी इस हिसाब से तो बाय बाय ट्रेड तो नहीं करना चाहिए, हम बेरिश के लिए सोच सकते हैं।
बाई तो नहीं करना चाहिए, भले ही चाहे बुलिश ग्रीन कैंडल है, बुलिश कैंडल है, मतलब अभी फिलहाल हमें बाइंग नहीं करना चाहिए क्योंकि हमारे रेंज से दूर निकल चुका है ये।
राइट राइट। हाँ, तीन, हमें तीन इंडिकेटर बता रहे हैं, पाइवोट बता रहा है, आरएसआई बता रहा है और मूविंग एवरेज बता रहा है कि अभी हमें बाय तो नहीं करना चाहिए।
Very good very good. So इस समय निफ्टी का प्राइस कितना चल रहा है? Twenty four thousand three eighty five.
Right.
So अब यहाँ पे अगर हमको समझो ऑप्शन में ट्रेडिंग करनी है तो हम कौन से स्ट्राइक प्राइस का चार्ट ओपन करेंगे?
हम्म
समझो अभी यहाँ पे ओवरबॉट है तो आपका प्लान है, हो सकता है कुछ बियरिश ट्रेड मिल जाए, क्योंकि बुलिश तो नहीं करेंगे, करेक्ट है कि नहीं?
राइट राइट, तो बेरिश बेरिश कर सकते हैं प्लान।
बेरिश कर सकते हैं अगर कुछ इंडिकेशन मिला तो, अभी नहीं करेंगे, कुछ इंडिकेशन मिला
हाँ अभी मतलब वेट करें, इंडिकेशन इंडिकेशन का वेट करना पड़ेगा हमें।
वेट करेंगे। तो हम कौन से स्ट्राइक प्राइस का चार्ट ओपन करेंगे? चलो मैं यहाँ चार्ट ओपन कर लेता हूँ। आप बोल रहे हो हम बियरिश ट्रेड करेंगे, तो मैं यहाँ निफ्टी का अभी इस समय चल रहा है पच्चीस चौबीस हजार थ्री एट्टी फाइव। तो हम क्या करेंगे, चौबीस हजार चार सौ का चलो पुट का चार्ट ओपन कर लेते हैं, ठीक है, इन द मनी थोड़ा,
ओके। हम्म, जिससे डीके का प्रॉब्लम ना रहे।
मतलब चौबीस, आवाज नहीं आ रहा है क्या?
आ रहा है, आ रहा है।
ओके, तो चौबीस हजार चार सौ का हम पुट ओपन कर लेते हैं, उसका चार्ट ओपन कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है।
ओके।
तो यहाँ मैं डाल देता हूँ चौबीस हजार चार सौ, निफ्ट, ओके निफ्टी डालता हूँ पहले, फिर चौबीस हजार चार सौ, twenty four thousand four hundred, यहाँ पे पुट आपको दिख रहा है ना,
हाँ।
तो मैं इसका चार्ट ओपन कर लेता हूँ। ओके, सो फिलहाल बेसिकली हम क्या करते हैं, फिलहाल अभी पहले हम फ्यूचर का प्रैक्टिस कर लेते हैं, क्योंकि फिर ऑप्शन का हमको पूरा प्रीमियम का कैलकुलेशन करना पड़ेगा।
ओके।
उससे बेटर हम ऐसा सोचते हैं कि हम एक आध शेयर में ट्रेड कर रहे हैं या, या हम फ्यूचर में ट्रेड कर रहे हैं, ऐसा कंसिडर करते हैं, क्योंकि ऑप्शन को कैलकुलेशन करने जाएँगे थोड़ा सा अभी फिलहाल टफ हो जाएगा।
ओके।
तो पहले हम फ्यूचर और शेयर्स के हिसाब से हम कंसीडर करते, कैलकुलेट करते, फिर नेक्स्ट लेवल पे हम ऑप्शन में करेंगे, ठीक है,
ओके, ठीक है।
ठीक है, चलेगा। तो इसका मतलब आप बोल रहे हो यहाँ पे आप बाई तो नहीं करोगे, बात आई अगर सेल करने की तो हमें कुछ इंडिकेशन मिला तो हम कर सकते हैं, ठीक है।
राइट।
चलो हम, हम नेक्स्ट कैंडल बनने देते हैं। तो ये नेक्स्ट कैंडल क्या बन गया,
ये पियर्सिंग जैसा बन गया है पूरा, बेरिश पियर्सिंग।
बेरिश पियर्सिंग बन गया। क्यों बन गया बेरिश पियर्सिंग? क्योंकि ये ग्रीन कैंडल के बराबर आके रेड कैंडल ओपन हुआ और इस ग्रीन कैंडल के आसपास थोड़ा पहले ही बंद हो गया, तो ये हो गया आपका bearish piercing pattern. As per technical bearish piercing pattern बनने के बाद क्या करना चाहिए?
अब, अब इसमें या तो हम अगर रिस्की ट्रेडर है तो तुरंत यहीं पे इसके बाद की कैंडल पे एंट्री ले सकते हैं, और अगर मान लीजिए थोड़ा सेफ ट्रेडर है तो हम इसके क्लोजिंग के नी-, आ, इस, इस, जो इसकी कैंडल का लो है उसके नीचे क्लोजिंग का वेट करेंगे हम।
हाँ, हाँ, ओके, वेरी गुड। तो चलो एक काम करते हैं, हम ऐसा समझते हैं हम थोड़ा बहुत तो रिस्क ले सकते हैं, यानी अगर कोई शेयर्स है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक छोटी सी क्वांटिटी सेल कर देंगे। यानी अगर शेयर्स की बात करें तो हम शेयर शॉर्ट करेंगे, करेक्ट है कि नहीं?
राइट।
और अगर हम बात कर रहे हैं ऑप्शन वगैरह की तो पुट ले सकते हैं, बराबर है कि नहीं?
Okay, yes.
ओके, सो यानी पियर्सिंग पैटर्न बन गया। तो आप यहाँ से एक तो अगर शेयर्स वगैरह है तो आप शॉर्ट कर सकते हो, या निफ्टी का फ्यूचर है तो आप शॉर्ट कर सकते हो, या ऑप्शन में पुट बाय कर सकते हो, राइट? क्या तो बाई करने के लिए दो चीजें हैं, या तो इस रेड कैंडल का लो ब्रेक करे तब बाई करो, राइट, या तो फिर जो है, आ, यहाँ पे आप थोड़ा रिस्क, रिस्क ले सकते हो, तो आप इमीडिएट बेसिस पे सेल कर सकते हो,
ओके, राइट। हम्म। ओके,
करेक्ट ना? ठीक है।
राइट।
तो चलो अभी सर ऐसा समझते हैं कि आपने यहाँ पे शॉर्ट कर दिया है, कितने पे? 24,335 पे। अगला कैंडल जैसे ही खुलेगा आप मान लो वहां पे शॉर्ट कर दिए 24,335 पे। तो मैं यहाँ लिख देता हूं 24,335 पे हमने क्या किया, सेल कर दिया।
ओके।
हमारा यहाँ पे एसएल क्या बनेगा, तो इसी कैंडल का हाई बनेगा, तो 24,398 यानी 24,400, कितना
हम्म। राइट।
24,400, बराबर है क्या?
राइट।
तो आपने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे सेल कर दिया है और आपका यहाँ पे 400 पे एसएल है, क्या ये एसएल है आपका, स्टॉप लॉस है, करेक्ट है कि नहीं?
ऐसे। ओके।
तो इन दोनों के बीच कितना डिस्टेंस हो गया, यानी कितने का स्टॉप लॉस आपका बन गया, so near about 65 point, right ना,
sixty five point. हाँ।
65 पॉइंट का आपका एसएल है। तो चलिए आप मुझे बताइए, अब मान लो आप यहाँ पे सेल कर रहे हो तो आपका टारगेट क्या रहेगा?
हम्म। सबसे पहले तो टारगेट रहना चाहिए, दो तरह से कर सकते हैं। अगर आपने जैसे सिखाया है कि पहले तो वन इस टू वन पे रहना चाहिए तो सिक्सटी फाइव पॉइंट्स का रह सकता है।
ठीक है,
दूसरा रह सकता है, अगर अपने बात करें तो अपने मूविंग एवरेज के पास का तक का एक टारगेट ले सकते हैं।
ओके, यानी आप बोल रहे हो 65 पॉइंट पहला टारगेट, यानी कि 24,335, 24,335 से सिक्सटी पॉइंट, 65 पॉइंट नीचे, तो लगभग कितना आ जाएगा ये, चौबीस हजार दो सौ सत्तर, राइट ना, 24,270, सही है क्या?
हम्म। एक मिनट, क्या था, चौबीस हजार तीन सौ पैंतीस था ना?
हाँ,
माइन। हाँ सही है।
तो हम चलो यहाँ पे 24,270 पे एक लाइन प्लेस कर दिया मैंने, तो ये हो गया हमारा टारगेट। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, ये ग्रीन कर देता हूँ, ये हमारा टारगेट हो जाएगा।
इनिशियल बेस पे ये टारगेट रहेगा, जैसे इस पे पहुंचेगा तो फिर हम स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं, जैसा आपने बताया था।
स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं क्योंकि हमारा टारगेट थोड़ा बड़ा हो सकता है, क्योंकि मार्केट इस मूविंग एवरेज के पास या इवन सुपर ट्रेंड के पास भी आ सकता है, टच करने, उसे सपोर्ट लेने, बराबर ना?
हम्म। राइट। राइट, हाँ राइट।
ओके ओके, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। फिर हमने सेल कर दिया है, शॉर्ट कर दिया, पुट ले लिया है, जो भी ट्रेडिंग हमें करना है हमने कर दिया है, यानी हमें व्यू पता चल गया कि मार्केट में हमें एक स्टॉप लॉस के साथ एंट्री बन गई है।
ओके। राइट।
क्योंकि मार्केट में आपको ट्रेडिंग करने के टाइम पे सबसे ज्यादा जो जरूरी होता है वो होता है स्टॉप लॉस, न कि प्रॉफिट। मैक्सिमम लोग क्या सोचते हैं, प्रॉफिट इंपॉर्टेंट होता है अपने लिए, राइट?
ओके।
अपने को प्रॉफिट इंपॉर्टेंट है, अपना कितना आएगा, लेकिन कितना जाएगा वो ये नहीं सोचते हैं। तो हमारे लिए हम जब ट्रेडिंग करेंगे तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है लॉस कितना होगा कंपेयर टू प्रॉफिट, बराबर?
सही है।
तो हमारा हाँ,
राइट, अगर लॉस ले लॉस अगर माइंड पे सेट करके चलेंगे तो फिर क्या है कि बड़े प्रॉफिट तक जा सकते हैं आराम से।
बड़े प्रॉफिट तक जा सकते हैं क्योंकि हमने तैयारी कर ली थी उस लॉस को लेने के लिए, राइट है ना?
हम्म, सही है।
वेरी गुड। चलो तो हम यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं क्या होता है आगे।
राइट।
अब नेक्स्ट कैंडल ने पिछले कैंडल का लो भी ब्रेक कर दिया, इसका मतलब अभी आपका ट्रेड सक्सेस हो गया है, क्योंकि ट्रेड लेने के बाद मार्केट में नेक्स्ट कैंडल रेड बन गया, प्रॉफिट में आ गए हो, तो इसका मतलब अब आपको टेंशन ही नहीं है।
हम्म। ओके। ओके।
अब आप चाहो तो अगर समझो यहाँ पे आपको अभी तो कुल मिलाकर बोलोगे 300 आ गया, यानी नियर अबाउट आपको 35 पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है।
हम्म। ओके।
अगर आप चाहो तो, अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हो, यहाँ से रिस्क नहीं चाहिए आपको, तो आप चाहो तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करके इवन इस कैंडल के हाई पे भी ला सकते हो, जो कि इमीडिएट नहीं करना चाहिए, वैसे एक कैंडल पे नहीं करना चाहिए क्योंकि कई बार मार्केट वोलेटाइल होता है तो इसी कैंडल का हाई हिट करके फिर नीचे आता है, इसीलिए हमेशा स्टॉप लॉस एक कैंडल पीछे रखना चाहिए, राइट।
हम्म। ओके।
सो यहाँ पे हमने क्या किया है, हम, हम रिस्क नहीं लेना चाहते, इसीलिए क्योंकि मार्केट पॉजिटिव है ना, मार्केट गैप अप खुला है, पॉजिटिव है, इसीलिए हम जो है क्या करेंगे, हम चांस नहीं लेंगे, चलो हम स्टॉप लॉस ट्रेल कर देंगे,
ओके।
ठीक है। चलो मैंने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके यहाँ प्लेस कर दिया, अब हमारा रिस्क नहीं मार्केट में। अब हम टारगेट के लिए वेट करते हैं। सो नेक्स्ट कैंडल बना, तो नेक्स्ट कैंडल बोलेंगे तो एक नॉर्मल डोजी जैसा कैंडल हो गया, ओके। और अभी तक यानी इस लो के नीचे क्लोज नहीं किया, लोअर लो नहीं दिया, जो हमारे एज पर डॉ थियरी कि डाउन ट्रेंड में मार्केट लोअर लो देना चाहिए, लो के नीचे क्लोज करना चाहिए, तो फिलहाल लोअर लो के नीचे क्लोज नहीं किया, ब्रेक जरूर किया लेकिन क्लोज नहीं किया, तो हम एक कैंडल और वेट कर लेते, ठीक है।
हम्म। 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 ओके।
क्या होगा हमारा, या तो स्टॉप लॉस हिट होगा या तो हमें बड़ा टारगेट देगा, राइट। तो वेट कर लेंगे क्योंकि अभी तक कोई भी ग्रीन कैंडल तो आया नहीं, डरने की जरूरत अपने को नहीं है।
राइट। ओके।
अब क्या हो गया,
इसने लोअर लो बनाना स्टार्ट कर दिया है।
लोअर लो दिया, हमारा टारगेट भी हिट किया, हमारे टारगेट से भी और नीचे आ गया।
सही है। तो हम स्टॉप लॉस अब ट्रेल कर सकते हैं।
सो अब ट्रेल कर सकते हैं, तो स्टॉप लॉस ट्रेल करके हम चलो एक काम करते हैं, पिछले कैंडल के हाई पे प्लेस कर देते हैं।
राइट।
यानी कितने हो गया हमारा अभी मार्केट, अभी स्टॉप लॉस कहाँ लगा दिया, 24,319। चलो हम यहाँ लिख देते हैं, अब हमारा स्टॉप लॉस हो गया चेंज होके 24,320, चलो 20 कर देते हैं। यानी अब हम ऑलरेडी पंद्रह पॉइंट के प्रॉफिट में आ चुके हैं,
हम्म।
बराबर है कि नहीं?
राइट।
अगर यहाँ से मार्केट घूम भी जाता है तो भी अपने को टेंशन है क्या यहाँ से?
नहीं, प्रेजेंट नहीं है मैं।
और वैसे भी अपना वन वन का टारगेट हो चुका है, तो हमारी मर्जी लेना तो ले लें, नहीं तो हम स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे और बड़ा प्रॉफिट चाहिए तो। क्यों? क्योंकि अभी तक मूविंग एवरेज बचा हुआ है।
राइट।
चलो नेक्स्ट देख लेते हैं, क्योंकि मार्केट भी लोअर लो दे रहा है तो हम यहाँ पे जो है, अ, डाउन ट्रेड लाइन भी लगा सकते हैं, राइट। तो चलो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, एक ट्रेड लाइन भी ड्रॉ कर देता हूँ।
हम्म।
यहाँ से मैं लाइन लेता हूँ, ट्रेंड लाइन कहाँ गया अपना, इधर से, ठीक है।
ओके।
नेक्स्ट देखते चलो। अब मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे मूविंग एवरेज को लगभग टच कर दिया, सिर्फ एक दो पॉइंट से रह गया। और कौन से कैंडल बना दिया बताइए मुझे जरा टेक्निकली।
अब इसमें दो तरह से, अगर सिंगल कैंडल पैटर्न देखेंगे तो ये हैमर बना है,
ओके,
और अगर दो कैंडल को मिला के देखेंगे तो ये, ये अपने को बना है बुलिश हरामी बना है,
बुलिश हरामी, यानी अगर हम मल्टीपल में जाएँगे बुलिश हरामी पैटर्न बन गया, सिंगल में हैमर बन गया। इसका मतलब ये इंडिकेशन क्या दे रहा है गौरव जी,
कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए।
अगर हमने सेल किया है तो प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए, राइट। पहला, मार्केट यहां से ऊपर की तरफ जा सकता है,
विक नीचे से विक भी छोड़ दिए ना,
नीचे से वीक भी छोड़ दिया है, राइट। यानी कि प्राइस की रिजेक्शन आ चुकी है, प्राइस एक्शन बता रहा है कि मार्केट यहां से ऊपर की तरफ जा सकता है।
जा सकता है। इसमें देखो, इसमें पहले इसमें देखो सर, अपने पिछले लास्ट डे के हाई, लास्ट डे के हाई को भी रिटेस्ट कर लिया है ना उसने।
तो अब अपना क्या करेंगे, सेल पोजीशन निकाल के, हाँ बोलिए बोलिए, एकदम very good very good. Last day के हाई को भी लगभग टच करने आ गया है। इसका मतलब इस मार्केट का पूरा जो एक तरीके से बोल सकते हैं गैप भरना बोल सकते हैं, या सपोर्ट तक आना बोल सकते हैं, या आरएसआई को एडजस्ट करना बोल सकते हैं, ये सब मार्केट ने अचीव कर लिया।
हम्म।
अब यहां से इंडिकेशन दे दिया भैया बायर्स आ चुके हैं, बुल्स इंटर मार चुके हैं, मार्केट यहां से ऊपर जा सकता है, तो अपना सेल पोजीशन को प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए।
हम्म।
तो ओवरऑल चलो यहां से चौबीस हजार टू फिफ्टी एट पे हमने यहाँ पे बुक कर दिया, कितना चौबीस हजार टू फिफ्टी, चलो टू सिक्सटी लिख देता हूं मैं मोटा मोटा।
हम्म। राइट।
सो कुल मिला के हमने थ्री थर्टी फाइव पे सेल किया था, सिक्सटी पे हमने बुक कर दिया। हालांकि हमको बड़ा टारगेट मिल सकता था नीचे अगर बुक करते, लेकिन मार्केट समझो मौका नहीं दिया, तुरंत खींच दिया, हम नहीं कर पाए। तो फिर भी हमने चालीस सत्तर सेवेंटी फाइव पॉइंट बुक किया, कितना,
75 पॉइंट्स।
ओके गुड, तो ठीक है ओके। अब यहां से हम प्लान कर सकते हैं हैमर है और हरामी की वजह से बाई करने का प्लान।
ओके, यानी एक ट्रेड बुरा हो गया हमारा,
एक ट्रेड हमारा पूरा हो गया, दूसरा ट्रेड भी हम प्लान कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट क्या है, गैप अप दिया तो मार्केट बुलिश था ना, तो हमें तो बुलिश ट्रेड का इंतजार था।
राइट।
वैसे
हम्म।
ये हो सकता है सही जगह हो बुलिश ट्रेड लेने का, क्योंकि मार्केट मूविंग एवरेज के ऊपर है, सुपर ट्रेंड के ऊपर है, राइट, आरएसआई इस समय 50 के ऊपर है, तो ये सब इंडिकेशन दे रहे हैं मार्केट पॉजिटिव हो सकता है।
ओके।
सो हम यहां से एक ट्रेड अगले कैंडल पे इनिशिएट कर लेंगे, बाई करेंगे। अच्छा बताइए आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा?
स्टॉप लॉस हम चाहें तो ये या तो अपने सुपर ट्रेंड का जो सपोर्ट आ रहा है ना, उसके, उसके नीचे एक दो पॉइंट नीचे ले सकते हैं।
ओके ठीक है, ओके, सो सुपर ट्रेंड के नीचे भी रख सकते हैं और ये हैमर के लो पे भी रख सकते हैं वैसे।
क्योंकि हाँ, हैमर के लो पे नीचे पर इमीडिएट आ सकता है ना, जैसे आपने बताया था कि सुपर, आपने जैसे बत...
ठीक है, हम क्या करेंगे आपके हिसाब से हम क्या करते हैं ना, ये आर वन के नीचे रख लेते हैं, चलो
नहीं, आपने जैसे बताया था कि सुपर ट्रेंड एक अच्छा सपोर्ट, जैसे ऑप्शंस के हिसाब से अगर हम फ्यूचर और शेयर्स देख रहे हैं तो आपके हिसाब से जो आपने बताया था कि हैमर के लो के नीचे रख सकते हैं,
वेरी गुड। यानी ऑप्शन में थोड़ा दूर रखना चाहिए क्योंकि प्रीमियम थोड़ा सा डिस्काउंट होता है समय के साथ।
क्योंकि आपने बताया ना ऑप्शंस में काफी सारे फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं।
Correct, very good, very good.
तो क्या होगा, हमारा स्टॉप लॉस हंट करके वो लिक्विडिटी ग्रैब करके वापस से ऊपर चला जाएगा।
ओके, तो हम क्या करते हैं, चलो अभी हमारा 75.1 ट्रेड में बुक बुक हो चुका है, हम दूसरे ट्रेड का प्लान करते हैं। तो यहाँ पे हम बाई करने वाले हैं अभी आ, यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल पे 24,258 पे, तो हमारा बाई बन रहा है 24,260 पे लगभग पकड़ लेते हैं। अगर हम बात करें हैमर के लो के बात करें एसएल, तो हमारा 24,200 का एसएल बन रहा है। कितने का?
चौबीस हजार दो सौ।
चौबीस हजार दो सौ। चौबीस हजार दो सौ पे हम बाई कर रहे हैं। ये हमारा यहाँ पे बाई है, ये हमारा एसएल है। हमारे लिए एसएल ज्यादा इंपॉर्टेंट है compare to buy, compare to profit, compare to profit, right. यानी हमारे पास स्टॉप लॉस है कितने का?
Sixty.
60 पॉइंट का। कितने का? 60 point. So as per our rule one one का अगर हम बात करें, क्योंकि हम वन वन की बात करें तो 60 पॉइंट का टारगेट, टारगेट हम ले सकते हैं, बराबर ना?
Okay.
ओके, और ऑप्शन में अगर आप ऐसे लगा रहे थोड़ा दूर लगाना, क्योंकि प्रीमियम वगैरह भी कम होता है तो हिट हो सकता है। तो हम आ, फिलहाल हम फ्यूचर या हम शेयर्स की बात करें तो यहाँ पे हमारा क्या हो सकता है कि आ, हम नॉर्मली क्या रख सकते हैं, वन वन का हम मतलब 60 पॉइंट का एसएल हैमर के नीचे रख देंगे, ठीक है।
Okay. ओके.
चलो तो हम नेक्स्ट अभी क्या करते हैं, देख लेते हैं कि यहाँ मार्केट हमारा एसएल हिट करता है या क्या करता है। और ऊपर हम सेम ऐसे 60 पॉइंट का टारगेट पहले हम लगा लेंगे, तो हमारा 60 पॉइंट का टारगेट कितना हो जाएगा, टू, टू सिक्सटी पे एंट्री कर रहे हैं तो थ्री ट्वेंटी, तो ये वाला हम इस लाइन को हम थ्री ट्वेंटी पे रखते थे, तो ऑलरेडी है थ्री ट्वेंटी पे, यही हमारा टारगेट रहेगा।
Three twenty, three twenty जाएगा ना? बरोबर।
सो नेक्स्ट क्या बना दिया,
इनडिसीजन कैंडल बना दिया है।
राइट, डिसीजन नहीं होगा भाई, वो मार्केट बुलिश रहेगा बेरिश रहेगा, क्योंकि मार्केट में क्या हो गया अभी तक जो है यहाँ पे डोजी की तरह कैंडल बन गया, तो अभी तक कोई डिसीजन नहीं ले सकते, राइट ना। तो हमें वेट करना चाहिए।
राइट।
अब नेक्स्ट क्या हो गया, रेड कैंडल बन गया।
हम्म।
अब यहीं पे सबसे इंपॉर्टेंट गौरव जी, सबसे इंपॉर्टेंट यहीं पे पता है क्या, आधे ट्रेडर यहाँ से जो स्मॉल ट्रेडर, रिटेल ट्रेडर जो है, आधे आधे यहाँ निकल जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे यार मैंने खरीदा रेड बन गया, मैंने खरीदा लॉस हो गया, देखो मुझे मार्केट देख रहा था, भले ही हैमर बना, इवन थोड़ा बहुत नॉलेज है तो भी, भले ही हैमर बना, देखो मेरा ट्रेड देख रहा था मार्केट, जैसे ही मैंने एंट्री लिया देखो बाजार नहीं चला, अगर एंट्री नहीं लेता तो पक्का बाजार चलता था। जब मैं वॉच करता हूं तो बाजार चल देता है, जब मैं ट्रेड लगा देता हूं तो बाजार रेड कैंडल बना देता है, जैसे ही मैं ट्रेड लेता हूं लॉस हो जाता है, से बेकार है मार्केट। ऐसा बहुत लोग करते हैं और इसी रेड कैंडल पे एग्जिट कर लेते हैं।
सही है।
यही चीजें जो रिटेल ट्रेडर है, यही चीजें मार्केट में उनको लॉस कराता है। क्यों? फियर ऑफ द लॉस, यानी लॉस होने का डर, राइट।
सही है।
देखो आपने माइंड में डिसाइड किया ना कि ये मेरा 60 पॉइंट का एसएल है, तो वो एसएल अपने दिल दिमाग में बिठा लो कि ये मेरा 60 पॉइंट जाने ही वाला है।
ओके।
यहाँ पे आपको हाँ डगमग डगमग नहीं करना है।
साइकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट है।
यही चीज, यही यही फर्क होता है एक जिसके पास नॉलेज है, जिसके पास जो है गाइडेंस है, और जिसके पास जो है नहीं है, यही डिफरेंट होता है। जिसको नहीं पता है चीजें वो क्या करेगा, डर के मारे निकल जाएगा, और, और बहुत लोग निकल जाते हैं यहाँ से, राइट।
सही है।
तो हमें वही चीज नहीं करना है, हमें रुके रहना है स्टॉप लॉस के साथ, कुछ भी हो जाए, या तो प्रॉफिट या तो लॉस। ठीक है, चलो रन करते हैं हम यहाँ से।
ओके।
अब क्या हो गया, टारगेट हिट
हमारा टारगेट हो गया। तो स्टॉप लॉस।
हो गया, एक ही कैंडल। देखो एक, अब पता है क्या, यहाँ पे ही मैक्सिमम ट्रेडर क्या बोलते हैं, क्या बोलेंगे पता है क्या, अरे यार देखो मेरा राह देख रहा था निकलने का, मेरा राह देख रहा था निकलने का, जैसे ही मैं निकला देखो मार्केट कैसा गया। मतलब वो एकदम से इरिटेट होने लगते हैं।
सही है।
देखो ये सोच, मतलब ये मेरे लिए रेड कैंडल दिया था, मेरे लिए कि मैं निकलूं, मैं लॉस बुक करूं फिर चलूंगा। ऐसा बहुत ट्रेडर बोलते हैं, मुझे भी बहुत लोग बोलते हैं ऐसा। सो, यानी ऐसा मार्केट में देखो क्या होता है, मार्केट अगर डायरेक्टली आपको प्रॉफिट दे तो सब लोग प्रॉफिट ले लेंगे ना, ऐसा सीख के, भाई सब हैमर सीख के प्रॉफिट ले लेंगे ना।
सही है। सही है।
तो यही होता है साइकोलॉजी ट्रेडिंग, और जी साइकोलॉजी ट्रेडिंग जिसको बोलते हैं, राइट। क्या रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना या रिस्क को एक्सेप्ट करना, ये इन्हीं चीजों को बोलते हैं।
सही।
तो अगर आप वो मेंटेन करते, आपको वो गाइडेंस होता यानी रहेगा, तो आप ये भी, आप ये, ये जो प्रॉफिट है लेके छोड़ोगे।
सही है। सही है।
यही
नहीं, ये चीज तो ये ये चीज तो पता है सर क्या था कि कोर्स करने के बाद लोग सोचते हैं कि हमको आ जाता है, लेकिन अ, जो मैंने सेकंड टाइम आपके साथ ज्वाइन करके मैंने ये चीज सीखी ना, तब कि पहले मार्केट को ऑब्जर्व करो, ऑब्जर्व करने से साइकोलॉजी बिल्डअप होती है।
हाँ हाँ हम्म करेक्ट करेक्ट, एकदम correct, psych yes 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 yes, एकदम right, yes yes yes, right.
Mentorship जरूरी है, सीखना अलग होता है, मेंटरशिप भी जरूरी है।
तो यहाँ
तो यहाँ पे जो मेंटरशिप वाला प्रोग्राम है ना, वो काफी हेल्पफुल होता है।
सीखना अलग होता है, करेक्ट, मेंटरशिप एक तरीके जुड़ के काम करना अलग होता है, राइट। वो कहीं ना कहीं एक और चीजें हमको मिलता है, राइट ना। देखो सीखने के लिए तो आपके पास यूट्यूब वगैरह है, बहुत बहुत सारी चीजें अवेलेबल है, आप सीख सकते हो।
सही है।
लेकिन जो इस तरह से आपको साथ में रह के जो है गाइडेंस मिले या आपके इमोशंस को कंट्रोल करके ट्रेड कराया जाए, वो चीजें मिलना बहुत मुश्किल होता है मार्केट में, राइट।
नहीं नहीं, वो, वो उसने उसने मुझे काफी उसने नहीं नहीं उसने मुझे काफी हेल्पफुल किया है।
सिखाने के लिए बहुत सारे क्लासेस है।
यानी सीखना एक अलग चीज है, कोर्स सीख लेते हैं, लेकिन जो फिर आपके साथ में रह के जो चीजें आप गाइड करते हो, वो आप इतने सालों को अपना एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हो।
Correct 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 correct, ठीक है।
ठीक है।
तो हमारा टारगेट तो चलो हो गया है, ओके,
अब हम चाहें तो उसको आप लोग। राइट,
अभी हम देखते हैं नेक्स्ट कैंडल, यानी अगर हमारे पास समझो हमने आ, ये लिया है हमने ट्रेड अगर यहाँ पे, अब एक देखो अभी हमारा टारगेट हो गया है, अगर हम चाहे तो यहाँ से निकल सकते, राइट, एक चीज है। और उसके बाद है कि हम चाहे तो स्टॉप लॉस को बाई पे लेके आ जाए, जिधर हमने बाई किया उधर स्टॉप लॉस देके वो बड़ा टारगेट लेने का सोच सकते हैं, क्योंकि हमारा जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए आज का हाई,
राइट, सही है।
राइट, नेक्स्ट टारगेट। तो मैं हाँ आज के हाई इसको सेट कर देता हूँ,
इसको टेस्ट करने आएगा और कॉस्ट टू कॉस्ट पे लगा देते हैं।
कॉस्ट टू कॉस्ट पे एसएल डाल देंगे ताकि अगर गिर भी जाए तो हमारा लॉस ना हो, या इवन सौ रुपए प्रॉफिट भी डाल देंगे ताकि अगर लॉस भी हो तो ब्रोकरेज चार्ज वगैरह निकल जाए।
सही है,
चलो मार्केट अभी हायर हाई देने लगा, अब ट्रेंड चलने लगा, राइट, राइट पर डॉ थियरी, अब ट्रेंड चल रहा है, कोई टेंशन नहीं अपने को।
सही,
अब हम चाहे तो अपने स्टॉप लॉस को और ऊपर लाके इन कैंडल्स के लो के नीचे नहीं एक कैंडल पीछे हम लगा सकते हैं, राइट।
सही है,
और मार्केट अभी हाई के पास आ गया, हाई ब्रेक कर दिया, अगर हाई ब्रेक कर दिया तो हम और बड़ा टारगेट ले सकते हैं, यानी हम क्या करेंगे यहाँ पे, लेकिन अब हम प्रॉफिट में आ चुके हैं तो हम क्या करेंगे ना, जो कैंडल आखिरी बना है ना उसके लो पे भी हम ऐसा लगा सकते हैं, क्योंकि ये ब्रेकआउट वाला कैंडल है, यानी बोलोगे तो ये अभी का आज का हाई ब्रेक किया है तो हम एसएल इसके हाई लो, इस, इसी कैंडल के लो के नीचे भी प्लेस कर सकते हैं।
ब्रेक कर दिया है। सही है, सही है। और आरएसआई भी देखो सेवेंटी के आसपास आ चुका है,
आरएसआई भी सेवेंटी के आसपास आ गया, क्योंकि भाई अब ओवरबॉट जोन में जा रहा है तो अपने को सतर्क भी रहना है, मतलब बड़ा बड़ा जो प्रॉफिट है मिस भी ना हो जाए।
यानी जहां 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 से हमने प्लान किया था ना सेल का, वही चीज फिर से रिपीट हो रही है, मार्केट हिस्ट्री रिपीट कर रही है।
एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट है, वही सिचुएशन तैयार हो रहा है, राइट, वही या अगर कोई बेरिश इंडिकेशन आया तो हमें शायद मौका मिल सकता है, राइट ना।
हाँ
चलो ओके, नेक्स्ट कैंडल देखते हैं।
भाई
अब देखो जैसे ही मार्केट इतना बड़े रैली दे दिया तो एक रेड कैंडल देना शुरू किया। अब तक देखो रेड दिया था क्या?
नहीं दिया था।
नहीं। और पता है क्या, बहुत सारे ट्रेडर क्या करते हैं, देखा मैं निकला और मार्केट कितना बड़ा रैली दिया, राइट ना।
सही है, हाँ
लोग बोलते हैं मैं निकला और कितना बड़ा रैली दिया, हाँ मतलब कितना बड़ा चांस मिस हो सकता था।
सही है, सही है। और अब अब एंटर करें, अब एंटर करेंगे, अब फोमो बाइंग करेंगे।
हाँ एकदम correct, yes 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 yes. अब क्या करेंगे, बदला लूंगा मैं, बदला, रिवेंज, रिवेंज, मेरा लॉस किया है ना, मैं अभी दिखाता हूं, मैं फिर से ट्रेड लूंगा।
सही है।
हाई पे आके बाई करेंगे, हाई पे, और फिर से अगला रेड कैंडल बना, गेम मतलब गेम ओवर उनका।
ये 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 चीज ये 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 बिल्कुल होता ही है, करेक्ट होता है।
ये होता है, यस यस, मैक्सिमम लोगों के साथ होता है। यही चीजें अपने को सीखना पड़ता है या अपने को कंट्रोल करना पड़ता है। मतलब हाई पे आके कभी एंट्री मत लो, एंट्री आपका राइट ही एंट्री होना चाहिए।
सही है।
देखो राइट एंट्री बोलोगे तो एक तो यहां होना चाहिए था, अगर आप यहां मिस किए हो तो ये कैंडल के बाद भी यहां भी एंट्री चल सकता था, क्योंकि आपका हाई अभी बचा था टारगेट के लिए, तो ये भी एंट्री ले सकते थे, बस एसएल थोड़ा बड़ा बनता कंपेयर टू इसके, राइट है कि नहीं?
ओके, सही, राइट,
ओके सो अब हम देख लेते हैं, नेक्स्ट रन करते हैं यहां से। तो मार्केट देखो आके डगमग करने लगा, नहीं करने लगा,
उसी के आसपास कर रहा है।
बराबर है कि नहीं?
राइट,
तो ओवरऑल देखो, अगर आप हाई पे एंट्री करते थे तो आप यहाँ देखो कितना रेड कैंडल बना, आप डगमग जो भी, बस आप यहाँ पे पता है क्या, फिर से वही चीजें यार, देखो मैंने फिर से एंट्री किया, अब तक ग्रीन ग्रीन बन रहा था, अब रेड बनने लगा। भाई मेरे, अगर इतना हाई पे आके एंट्री करोगे, आरएसआई ओवरबॉट जोन में आ गया है, चीजें मूविंग से दूर हो गया है, तो जरूर वहां से मार्केट स्लो हो जाएगा ना भाई।
राइट।
पूरे मार्केट में बायर सेलर का तो गेम है, अब बायर थोड़ी ना ऊपर आके दम दिखाएगा,
हम्म।
वो तो जो मार्केट से बदला लेना चाहता है वही आके हिम्मत दिखाता है। तो वही चीजें अपने को नहीं करना, राइट एंट्री हमारी होनी चाहिए। चलो मैं देखता हूँ यहाँ पे रन करते हैं इसको आखिरी तक। तो देखो अभी जैसे देखो, जैसे मैंने सिखाया हूँ open is equal to low वाला कैंडल, अब समझो इस सब में या इस वाले कैंडल में आपका open is equal to low candle बन गया, राइट है ना, यानी जिसको नॉर्मली बोल सकते हैं एक स्पेशल कैंडल या मारूबोजू हमारे हिसाब से, राइट ना, कैंडल नेम, कैंडल पैटर्न के नेम के हिसाब से।
राइट। हम्म।
तो हम क्योंकि open is equal to low है, इसका मतलब यहाँ बायर मजबूत है, तो हम एसएल यही लगा देंगे।
राइट।
यानी अगर इसको हिट किया तो समझो मार्केट में अब ज्यादा कुछ बड़ा मिलेगा नहीं। हम अब हम इतना प्रॉफिट में आ गए कि एसएल हम ऊपर रख सकते हैं, कोई नहीं, अपने हिट किया तो क्या जाने वाला अपना, अपन तो प्रॉफिट में आ गए।
हम्म, सही है।
सो ओवरऑल अगर हम बात करें, हमारी एंट्री हुई थी यहाँ पे, कहाँ पे, फिर 60 पे, मार्केट आ गया 500, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, मतलब हमारा प्रॉफिट आ गया है यहाँ पे, अ, 24,500।
सही है, सही।
सो नियर अबाउट प्रॉफिट कितने का हो गया, 240 पॉइंट। कितना एसएल हमारा 60 पॉइंट का था, हमने 240 पॉइंट अचीव कर लिया, अगर यही हमारे पास स्किल नॉलेज है तो।
टू फोर्टी पॉइंट्स। राइट।
अब लोग क्या करते हैं पता है क्या, इतने बीच में तो 10-20 ट्रेड कर डालते हैं, जिसको बोलते हैं ओवर ट्रेडिंग। खरीदेंगे निकलेंगे, खरीदेंगे निकलेंगे, ब्रोकरेज चार्जेस भी देंगे और प्रॉफिट भी नहीं होगा फाइनली। इससे बेटर क्या है, हाँ साइकोलॉजी बिगड़ जाती है।
साइकोलॉजी हिल जाती है।
इससे बेटर है नॉलेज लो, सीखो और एक ट्रेड दो ट्रेड ही करो, लेकिन वो परफेक्ट ट्रेड एसएल के साथ करो, रिस्क रिवॉर्ड के साथ करो। सही है,
नहीं, मैं तो लोगों को रेफर करता हूं कि आप कोर्स करने के बाद कम से कम दो तीन महीने का मेंटरशिप वाला प्रोग्राम कर दो। जितना मार्केट को दोगे उससे अच्छा आप, आप आपके अंडर में रह के सीखेंगे ना, तो वो जो शायद तीन चार साल में तैयार होंगे वो एक दो साल में तैयार हो सकते हैं आराम से।
करेक्ट एकदम राइट। यानी थोड़ा सा देखो, लोग क्या करते हैं पता है क्या, फीस लगाने से डरते हैं। क्या करते हैं यार, मैं इनको पैसा क्यों दूं, राइट।
सही है।
वही पैसा वो लाख रुपए लॉस कर देंगे sharemarket में, लेकिन सीखने के लिए 20-30 हजार रुपए खर्चा नहीं करेंगे। लॉस होने के बाद खर्चा करेंगे, पता है क्या, फिर क्लास करने आएंगे लॉस होने के बाद।
नहीं सही। सर एक्चुअली सर बात ये है ना, मार्केट फीस मांगता है, या तो लॉस के फॉर्मेट में या नॉलेज के फॉर्मेट में।
यस यस करेक्ट, चाहे वो क्लास नॉलेज लेके फीस दो, चाहे आप लॉस करके दो, लेकिन देना तो पड़ेगा।
और, और, और आपके सर जैसे कि मैं, मैं, मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया था, क्लास लेने के बाद मैंने गैप किया तो फिर मुझे ऐसा लगा, लेकिन जब मैंने आपका आपका दोबारा जो ज्वाइन किया।